Good morning student. Today we will continue our second chapter 2.2 Partnership Organization. Today we will discuss uh, limitation of partnership. साझेदारी की सीमाओं के बारे में आज जो है हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए बेटा, पहली जो इसकी लिमिटेशंस है वो देखिए आप क्या है, अनलिमिटेड लाइबिलिटीज। क्या है? अनलिमिटेड लाइबिलिटीज। इसका मतलब क्या है कि असीमित दायित्व। In partnership, in partnership every partners करा के has an unlimited liability. In other words क्या करा है, every partners is responsible collectively and individually for all the liabilities of the of partnership. For example, in case of dissolution of partnership, करा कि firm, if the liabilities of the firm exceed its assets, the creditors have their right to get their loan recovered from any partners either collectively or individually. क्या कह रहा है बेटा इसमें, ये बता रहा है कि जो पार्टनरशिप जो है इसमें जो पार्टनर्स जो है इनकी लाइबिलिटीज क्या होती है, अनलिमिटेड होती है, असीमित होती है। और यहाँ इसका मतलब क्या है कि कह रहा है कि यदि किसी पार्टनरशिप फर्म में कि ए, क्या बता रहा है बेटा, ये कह रहा है कि इस पार्टनरशिप की ए, जो फर्म जो होती है इसमें जो पार्टनर्स है इनकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है। कह रहा है कि या दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि साझेदारी के जितने जो, जो, जो भी इसकी लाइबिलिटीज होती है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि सारी जो लाइबिलिटीज जो होती है या समस्त जो लाइबिलिटीज के लिए कह रहा कि प्रत्येक जो साझेदार है, यानी कि प्रत्येक साझेदार इंडिविजुअली या कलेक्टिवली, यानी कि पृथक या संयुक्त रूप से करा कि दोनों प्रकार से उत्तरदायी होता है। फॉर एग्जाम्पल पार्टनरशिप फर्म जो है इसके डिजोल्वेशन की सिचुएशन में, यानी कि साझेदारी जो है समापन की अवस्था में क्या होता है कि जब उसकी लाइबिलिटी जो है उसकी एसेट से ज़्यादा होती है तो बेटा जो, जो क्रेडिटर्स जो है उनकी जो रिकवरी के लिए कह रहा कि वो क्या करते हैं कि साझेदारों से व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से दोनों प्रकार से वो इसके लिए वसूल करने के अधिकारी होते हैं, यानी कि वो व्यक्तिगत रूप से किसी भी साझेदार से या सामूहिक रूप से उनसे रिकवरी करने का अधिकारी होते हैं। तो इसलिए ये कह रहा है कि यहाँ जो है हमारी कि अनलिमिटेड लाइबिलिटी जो है इसमें बताया गया है कि प्रत्येक पार्टनरशिप में जो पार्टनर्स है उसकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड का मतलब क्या है कि जितना उसने इन्वेस्टमेंट किया है वहाँ तक ही लिमिटेड नहीं होती है। जब कह रहा है कि पार्टनरशिप डिजोल्व हो जाती है, साझेदारी का समापन होता है और उस समय जो हमारी एसेट्स है उनसे ज़्यादा हमारी लाइबिलिटीज बन जाती है, तो कह रहा है कि जो क्रेडिटर्स है वो अपने लोन या इस प्रकार के जो रिकवरी करने के लिए व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक जो साझेदार हैं उनसे रिकवरी या वसूल करने का अधिकारी होता है। इस प्रकार की जो पार्टनरशिप जो है इसमें जो पार्टनर्स है उनकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड बताई गई है। इसका पहली जो है लिमिटेशन ये है। नेक्स्ट जो है हमारा लिमिटेड रिसोर्सेज। दूसरी जो इसकी लिमिटेशंस है बेटा, लिमिटेड रिसोर्सेज बताया गया, क्योंकि करा की पार्टनरशिप जो है इसकी में एक लिमिटेशन ये भी है कि इसके जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड होते हैं। यहाँ रिसोर्सेज का मतलब क्या है, जो साधन है वो सीमित होते हैं। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा है कि यहाँ हम सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में डिस्कस किया था, तो सोल प्रोप्राइटरशिप जो है उसमें ये एक लिमिटेशंस था और कह रहा कि पार्टनरशिप को हमने एक्सप्लेन किया था डिफाइन करते समय कि सोल प्रोप्राइटरशिप जो है उसमें ओनली इंडिविजुअल पर्सन्स होता है, इसलिए उसके रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड होते हैं, परंतु पार्टनरशिप जो है उनमें कई पार्टनर्स होने के कारण जो है इसकी कैपिटल जो है वो कलेक्ट हो जाती है। परंतु यहाँ जो लिमिटेड रिसोर्सेज जो है इसको एक्सप्लेन करते समय हम कंपनी जो है उसको हाईलाइट करेंगे। देखिए इसमें करा कि the partnership business the financial resources remain confined to the capital of the partners and their capacity to raise loan and करा कि at the time of expansion of business financial resources prove to be inefficient. In such a situation the limit to provide finance has almost ended in case of the old partners.
And the new partners also can not be admitted beyond a certain limit. Hence the partnership system is not useful in respect of the continuously developing business और कह रहा है कि बिग साइज और बिजनेस। क्या कह रहा है बेटा, इसमें कह रहा है कि जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है। क्या बताया गया है, कह रहा है कि पार्टनरशिप जो फर्म है इसके जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं वो पार्टनर्स जो है उसकी स्वयं के जो रिसोर्सेज होते हैं वो और जितनी वो लोन लेने की जो कैपेसिटी है वहाँ तक सीमित होते हैं। तो इसमें दूसरा क्या है कि पार्टनर्स जो है पार्टनरशिप में जो ओल्ड पार्टनर्स है उनकी एक लिमिट तक जो है वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। करा कि वो लिमिट के बाद जो है वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। उनकी लिमिट कंप्लीट होने के बाद जो है हम बिजनेस को एक्सपेंडेड करना चाहते हैं तो उस सिचुएशन में ओल्ड पार्टनर्स है वो एक लिमिट तक तो पे करने की कैपेसिटी है वहाँ तक पे कर सकते हैं। उसके बाद जो है न्यू पार्टनर्स जो है वो हम एडमिट नहीं कर सकते, क्योंकि बेटा आपको बताया था कि पार्टनरशिप जो है उसमें मिनिमम टू पार्टनर्स और मैक्सिमम जो है फिफ्टी पार्टनर्स होते हैं। एक सीमा जो होती है जो कह रहा है कि मैक्सिमम जो पार्टनर्स है उस लिमिट को हम क्रॉस नहीं कर सकते और उसके बाद भी हम अपने बिजनेस को डेवलप करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से हमारा जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज है वो एक लिमिटेड होने के कारण जो है ये कह रहा है कि बिग ऑर्गेनाइज जो है या इस प्रकार का लार्ज स्केल का जो कंटिन्यूस डेवलपिंग करने में कह रहा है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज की एक प्रॉब्लम आती है, तो ये भी एक इसमें लिमिटेशंस है। नेक्स्ट कह रहा है कि lack of harmony. Lack of harmony का मतलब क्या है, तालमेल का अभाव। The success of partnership कह रहा है कि डिपेंड ऑन म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, कह रहा है कि confidence and cooperation, but whenever there are there are more people there can be difference of opinion which leads to discord and continuously there is a lack of a coordination. Sometime there are situation which leads to an timely close of business. क्या कह रहा है बेटा इसमें देखिए, ये कह रहा है कि लैक ऑफ हार्मोनी यानी कि तालमेल का अभाव, यानी कि आपस में जो तालमेल होता है उसकी यानी कि कमी होती है। क्यों? क्योंकि पार्टनरशिप की जो सक्सेस जो है या जो सफलता है वो कह रहा है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और पर के ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि कॉन्फिडेंस और कोऑपरेशन पर निर्भर करती है। परंतु जहाँ भी अधिक व्यक्ति होंगे वहाँ विचारों की विचारों में जो है भिन्नता आती है, उनके डिफरेंट ओपिनियन होते हैं और इसका रिजल्ट क्या आता है कि उनमें आपस में डिस्कॉर्ड, झगड़ा वगैरह जो है होने लगते हैं और करा कि लैक ऑफ हार्मोनी जो है हो जाता है। और कई बार तो ऐसी सिचुएशन उत्पन्न हो जाती है कि साझेदारी व्यवसाय समय पर ही असमय जो टाइम से पहले ही उसको बंद करना पड़ता है। क्या कह रहा है बेटा? लैक ऑफ हार्मोनी, तालमेल का अभाव, क्योंकि आपने देखा था कि पार्टनरशिप की जो फीचर्स थी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के ऊपर डिपेंड करती थी और कह रहा है कि यहाँ जो है क्योंकि बहुत सारे जो पार्टनर्स हैं वो पार्टनरशिप में इन्वॉल्व होते हैं, उनके डिफरेंट ओपिनियन होते हैं और कह रहा है कि कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है डिफरेंट ओपिनियन के कारण जो है आपस में डिस्कॉर्ड, झगड़े वगैरह जो है वो होने लगते हैं और कह रहा है कि ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि टाइम से पहले ही जो है बिजनेस जो है उसको क्लोज करना पड़ता है। तो ये भी एक इसमें लिमिटेशंस है। नेक्स्ट कह रहा है कि लैक ऑफ कंटिन्यूटी, कह रहा है कि लैक ऑफ कंटिन्यूटी का मतलब क्या है, इसमें निरंतरता का अभाव है। ये नहीं कि देखिए बेटा sole proprietorship also same, so partnership also same, but company जो है इसमें क्या है, किसी भी शेयर होल्डर के आने और जाने से कंपनी के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, कंपनी एज it is जो है वो चलती रहती है। तो उसमें एक, इस हम यहाँ कंपनी को लेते हुए इसमें डिफरेंस करते हैं कि क्योंकि lack of continuity, the existence of a partnership कह रहा कि इज वेरी अनसर्टेन, यानी कि साझेदारी का अस्तित्व जो है कह रहा कि अनिश्चित होता है। In case of any two partners in a partnership business, किसी पार्टनरशिप बिजनेस में केवल दो ही साझेदार हैं, and with any of the, any of the person, any of the reason such as death of a partners या डिक्लेरेशन ऑफ his bankruptcy, करा कि on his going insane. In addition to this every partners has a right to terminate the partnership after giving a period notice. कह रहा कि any partners can use this right of there is lack of mutual understanding and get the business close. In this way the, in this way the close of business is a social loss and there is a lot inconvenience for its employees and customer. क्या कह रहा है बेटा, लैक ऑफ कंटिन्यूटी, इसमें समन, निरंतरता का अभाव बना रहता है क्योंकि साझेदारी जो है इसका अस्तित्व अनिश्चित होता है। किसी पार्टनरशिप में दो ही पार्टनर्स हैं और उसमें किसी पार्टनर्स की डेथ हो जाती है या बैंक्रप्सी हो जाता है या उसको पागल हो जाता है, तो कह रहा है कि पार्टनरशिप जो है वो डिजोल्व हो जाती है। दूसरा क्या है कि पार्टनरशिप में किसी पार्टनर्स का यानी कि पहले जो है नोटिस दे करके वो टर्मिनेट हो सकता है। तो कह रहा है कि इस प्रकार का राइट जो होता है, तो कह रहा है कि इसमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग का अभाव के कारण जो है इस प्रकार जो है बिजनेस को टाइम से पहले क्लोज किया जा सकता है। और कह रहा है कि बिजनेस को बंद करना एक सामाजिक हानि होती है, जिससे कह रहा है कि एम्प्लॉयज और कस्टमर को असुविधा का सामना करना पड़ता है। तो कह रहा है कि बेटा ये लैक ऑफ कंटिन्यूटी जो है ये भी इसमें लिमिटेशंस पाई जाती है किसमें, पार्टनरशिप में। नेक्स्ट कह रहा है कि लैक ऑफ पब्लिक फेथ, क्या कह रहा है कि जनता का विश्वास का अभाव। क्यों? देखिए कंपनी जो होती है उसमें कंपनी के जितने भी अकाउंट हैं वो कह रहा है कि पब्लिक, आम पब्लिक जो है उसमें पब्लिश जो है वो करने होते हैं। पार्टनरशिप में जो पार्टनरशिप के अकाउंट जो है आम पब्लिक जो है उसमें प्रेजेंट नहीं करने होते, इसलिए कह रहा है कि पब्लिक जो है उनमें एक कॉन्फिडेंस जो है वो नहीं होता। तो देखिए यहाँ since under the company business कह रहा है कि the annual, the annual account of a partnership business are not presented to the public, the real position of a business, the real position of a business does not, does not become known to the faith. Sometime people get the idea that the business is earning more profit, more profit by looting the customer, by looting the customer, the creditors especially to advance loan to the partnership because the actual economic of the business is not known. क्या कह रहा है बेटा इसमें देखिए, ये कह रहा है कि यहाँ जो है हमारा एक और लिमिटेशंस होती है, और ये लिमिटेशन जो है जनता के विश्वास का अभाव, यानी कि जनता के विश्वास का अभाव का कारण क्या है, क्योंकि कंपनी की भांति यानी कि पार्टनरशिप के जो एनुअल अकाउंट्स को यानी कि पब्लिक के सामने यानी कि प्रस्तुत नहीं किया जाता, प्रेजेंट यानी कि इसको प्रेजेंटेड नहीं किया जाता, इसलिए जनता जो है पब्लिक जो है उसको बिजनेस की रियल पोजीशन की नॉलेज नहीं होती। और कई बार लोगों में ये धारणा हो जाती है कि जो बिजनेस जो है वो कस्टमर को लूट कर बहुत अधिक अर्निंग कर रहा है, लाभ कमा रहा है, और विशेषकर जो है क्रेडिटर्स जो है उनकी रियल इकोनॉमिक की जानकारी के अभाव के कारण जो है पार्टनरशिप को जो ऋण जो है प्रदान करने में संकोच करते हैं। तो करा कि कुछ इस प्रकार की पार्टनरशिप में लिमिटेशंस जो है, जिनके कारण जो है हम यानी कि ये पार्टनरशिप में कुछ जो लिमिटेशंस होने के कारण भी, यानी कि पार्टनरशिप बिजनेस के इसके मेरिट्स और जो लिमिटेशंस हैं इनकी स्टडी करने के बाद हम निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि यह प्रारूप जो है, ये फॉर्म जो है उस दशा में बेटर होता है जब बिजनेस का जो साइज है मीडियम स्तर का हो तथा यानी कि इसकी जो है आपसी सूझबूझ पर हो, एटमोस्ट गुड फेथ हो। यानी कि क्या है, लार्ज स्केल के जो बिजनेस है उसमें कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम क्रिएट होती है। यदि कह रहा है कि बिजनेस जो है मीडियम टर्म का है तो कह रहा है कि इसके इसके मेरिट्स और लिमिटेशंस जो है इनकी स्टडी करने के बाद जो है हम इस पॉइंट पर आते हैं कि जो मीडियम जो है टाइप का जो बिजनेस है उसके लिए ज़्यादा बेटर होता है, जबकि यानी कि जो पार्टनर्स है उनमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो।